हालो फ्रेंड्स मैसल दॉक्टर सुशीला सैनी गाइनेकलोजिस्ट और अप्सिटेशन डायरेक्टर जैपुर दूर्बीन हॉस्पटल एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकरी के साथ आज हम बात करने जा रहे हैं बहुती कामन टापिक के बारे में सबको आपने कहते सुना होगा कि हमें पानी पीना चाहिए पीना चाहिए बट यह नहीं बताते कि कितना पानी पीना चाहिए कैसे पी सकते हैं और पानी पीने के क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं Friends, आपको पता होगा, शायद कि अपनी body में 60% body का part is the water, यानि हमारा जो शरीर है, वो 60% पानी से बना हुआ है, यानि 40% only is the solid part, तो आप समझ सकते हैं कि पानी हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा जरूरी है, और दूसरे important बात, कि जो blood है, उसका 90% part पानी से बनता है, तो आपको blood के flow के लिए और अपनी body के सही maintenance, सही चलने के लिए पानी बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो पूरे वीडियो में हम ही जानेंगे कि पानी पीने की आखिर कितने फाइदे हैं, और अगर पानी नहीं पीएंगे, तो क्या-क्या problem हो सकती है, पानी पीने का बहुत बड़ा फाइदा है, कि अगर आप proper पानी पीते रहते हैं, तो आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होती है, जिससे के dehydration नहीं होता है, तो आपका बाडी का जो जितने भी system है, वो सारे सही रूप से, सुचारू रूप से काम करेंगे, तो पूरे बाडी के जितने भी organs हैं, आप brain को ले लीजिए, digestive system, renal system, कोई सा भी system, अगर जितने भी बाडी के system है, वो सारे को सही चलाने के लिए, पानी का बाडी में सफिशिंट मात्रा में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, सबसे पहला फाइदा है, पानी पीने का प्रॉपर मात्रा में पानी शरीर में जाता है, तो आपका जो मुग के अंदर saliva और mucus बनता है, वो बहुत सही मात्रा में बनता रहता है, नहीं तो जैसे आपको प्यास लगती है, तो आपका मुँस हुखने लग जाता है, सलाइवा फाइदा आपका डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रॉपर काम करने के लिए पानी बहुत जादा जरूरी है, पानी प्रॉपर पीने से आपको एसीडिटी या हाट पन की प्रॉब्लम नहीं होगी, और खाने का डाइजेशन प्रॉपर तरीके से होगा, तो इन डाइजेशन और अगर आप सुबह एक लीटर पानी पीते हैं, उठते ही तो आपको कॉंस्टिपेशन की समस्या भी नहीं होगी, क्योंकि दिन भर में अगर आप प्रॉपर पानी पीते रहते हैं, तो खाने का डाइजेशन सही होता है, तो आपको बहुत ही पूरे दिन में आराम रहेग और किडनी के अंदर किसी तरीके का शटडाउन नहीं होता है, यानि कि अगर पानी कम मिलता है, तो किडनी खराब होने का खत्रा रहता है, दूसरा पानी कम पीने से किडनी के अंदर स्टोन फॉर्मेशन होनी लगता है, यानि कि किडनी के अंदर पत्री की समस्या हो जाती ह तीसरा पानी कम पीने से यूरीन कम बनता है और जो यूरीन बन रहा है किड्नी उसको प्रिजर्व करने की कोशिश करती है यानि अपने शरीर में अगर पानी की मातरा कम है तो किड्नी उसको निकालती नहीं है बचाने की कोशिश करती है इसलिए जो यूरीन बन रहा है उसमे तो बहुत ज़्यादा chemicals की मात्रा बढ़ जाती है जो toxic material हमारी body से बाहर निकलने होते हैं वो पूरे नहीं निकल पाते हैं इसलिए उसमें urine में infection की मात्रा बढ़ जाती है तो पानी कम पीने से पत्री हो सकती है UTI हो सकता किड्नी को खराब होने का खत्रा बढ़ जाता है तो आ जितने भी toxic material है वो पूरे शरीर से बाहर निकल जाएंगे तक बाड़े का detoxification करने के लिए आपको सही मात्रा में पानी पेना बहुत ज्यादा जरूरी है चौथा बड़ा फाइदा है कि आपके skin यानि कि हर कोई चाहता है कि आपके skin चमकदार है सपल रहे soft रहे और इस तरी आपके skin सपल होगी यानि अच्छे से movement करेंगे shining होगी radiant skin होगी pimples नहीं आएंगे और उस पे जुर्रियां भी कम पड़ेंगी अगला बड़ा फाइदा है पानी पीने का कि अगर आपका body में hydration proper यानि पानी की मात्रा सही है तो blood का circulation पूरे body में अच्छे से होता है क्योंकि ह हमने बताया आपको कि 90% of the blood is the water यानि कि फून का 90 प्रतिशत हिस्सा पानी ही है अगर पानी कम होता है तो blood concentrate हो जाता है उसका जो circulation है वो इतना स्मूथ नहीं हो पाता है जिसकी वज़े से पूरी body में oxygen और nutrition प्रॉपर तरीके से डिलिवर नहीं हो पाता है इसलिए adequate hydration बहुत ज़रूरी है अपनी body में हर सेल तक oxygen पहुंचाने के लिए nutrition और oxygen पहुंचाने के साथ साथ ही adequate hydration आपके body में blood pressure को maintain रखने में भी बहुत बड़ा फाइदा देता है अगर आप proper पानी पीते हैं तो BP का बिमारी आपको नहीं होता यानि high BP आपका नहीं होगा और BP लो भी नही हो रहा है तो हम उस यह बोलते कि इसमें नमक डाल के आप यह निम्बू या नमक की शिकनजी बना के आप पी लीजिए जिससे की BP आपका maintain रहे पानी अधिक मात्रा में या नॉर्मल मात्रा में पीने से आपका joints जो body के जितने भी joints हैं उनका lubrication भी बना रहता है तो यानि अ कहता है कि वह slim दिखे मोटा नहीं हो और वेट जादा है तो वेट कम हो जाए अब वेट कम करने के लिए हम बहुत सारी medicines कानी को तयार है बट हम पानी को avoid कर जाते हैं पानी एक free की medicine है जो सबको available है बट underutilized है उसकी value हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि वह में free में मिल रहा है अगर अच्छे से पूरे दिन बर का 3-4 लिटर पानी पीते हैं तो आपका weight regulation भी ठीक होता है यानि आपका वजन बढ़ता नहीं है और अगर बढ़ा हुआ वजन है तो वह भी कम हो सकता है क्योंकि उससे आपका digestion ठीक रहता है भूक आपको ठीक लगती है नींद आपको प् करता है तो यह weight management में भी बहुत बड़ा रोल है adequate hydration का तो आप इसे प्लीज इग्नोर ना करें और adequate hydration अपने बाडी का जरूर मिंटेन रखिए जब भी आप exercise के लिए जाते हैं या exercise कर रहे हैं या morning walk, evening walk आप कर रहे हैं तो हम आपको यह suggest करेंगे कि पानी का bottle आप अपने करें रहता है जिससे कि आपको exercise करने की capacity बढ़ती है और आप अच्छे से exercise कर पाते हैं और आपका joints कर इनका lubrication भी बना रहता है ताकि exercise smoothly हो सके और आपकी joints damage नहीं हो और आपको exercise का पूरा result मिल सके तो पानी exercise के दौरान पीना भी बहुत जरूरी है इसके अलावा अगर बहुत जादा ठंड है या बहुत जादा गर्मी है तो भी अगर आप पानी normal temperature का पानी आप पीते रहते हैं तो आपका temperature regulation में भी बहुत मदद करता है adequate पानी प होता है तो बॉड़ी इसको conserve करने की कोशिश करती है जिससे कि हमें पसीना अगर बहुत जादा है तो उस दौरान आपको पानी पीना बहुत ज़रूरी है पानी कम पीने का बहुत बड़ा नुकसान शायद आप लोगों नोटिस ना किया हो बट यह वेरिफाइड है कि कोई अगर आपको पानी पीता है उसका मुह सूपता रहता है या उसका किड्नी का और भी कोई सिस्टम प्रापर काम नहीं कर रहा है तो उसके ब्रेन और स्पाइनल कॉड में भी पानी की कमी होने लगती है जिसकी वज़े से इंसान को माईग्रेन या चुचड़ा पन या नीन इरिटेशन इस तरीके की कई प्रकार की मानसिक समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है तो अगर आपको जिसे गुसा आ रहा था अगर आप ने ठंडा पानी पी लिया तो आप कूल डाउन हो सकते हैं इसके अलावा भी अगर आपको कुछ मन नहीं लग रहा है कुछ आपको माइगरेन के समस्या भी काफी हद तक कम हो सकती है तो अब तक के वीडियो में आपको ये तो समझ में आ गया कि पानी हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है बट कन्फिसन यह है कि हमें पानी कितना पीना चाहिए तो जो एडिक्वेट मात्रा है पानी की एस सच कहीं पर लिखी हुई नहीं है डिसाइड नहीं है बट जो अब तक की स्टडी में रिसर्च में पाया गया है कि अगर आप 3-4 लीटर पानी दिन भर में पी लेते हैं तो वो आपकी बॉड़े के लिए एडिक्वेट माना जाता है सफीशिंट माना जाता है जिससे आपका प पानी पीते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आपने कितना पानी कंजियूम किया है पूरे दिन भर में दूसरा तरीका यह कि 3-4 लीटर पानी का मिनिंग हो गया कि 12-16 ग्लास पानी अगर आप 12-13 गंटे के अंदर पी लेते हैं क्योंकि 12-8 गंटे तो आपने सोने में चल आउठा भी बाराई याद कैसे रहे कि हर घंटे पानी पीना है क्योंकि काम करते watches करते हम इतने बिजी हो जाते हैं कि हम भूल जाते हैं किम बनी पानी को पीना हों और हर घंटे का एक रेमाइंडर अगर उसमें डाल दिते हैं कि मुझे पानी पीना है तो अगर ओर रिमाreno और आपको मोबाइल पर आयगा, तो आपको याद आए गार आप ए गलास पानी पी सकते जह an अब जो खाने के फल हैं जैसे के संत्रा है तर्बूज है खर्बूजा है इन में पानी काफी मात्रा में होता है यह अगर आप दिन भर में कंजियूम करते हैं तो भी आपके शरीर को पानी मिलता है इसके अलावा आप शिकंजी है लसी है दाल है जूस है सूप है यह सब चीज यह थोड़ा contradictory है क्योंकि चाय और कॉफी डाइ यूरेटिक होते हैं, डाइ यूरेटिक का मेनिंग होता है कि शरीर से पानी निकालते हैं क्योंकि इंड्यूस करते हैं जाधा यूरीन का आना, इसलिए इनको चाय और कॉफी को लिक्विड की उस कैटेग्री में नहीं रखा ज आपको डाइरिया है, वामिटिंग हो रही है, यह आप ऐसे एंवायरमेंट में काम कर रहे हैं, जहां पसीना बहुत जादा आ रहा है, और आपको बहुत जादा उल्टियां हो रही है, तो आपको फिर तीन से चार लीटर पानी आपको कम पड़ेगा, तो आपको जितना आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, और डाइरिया वामिटिंग होने की कंडिशन में सिंपल पानी से काम नहीं चलता है, तो उसकी जगह फिर आपको और नमक और निम्बू की शिकंजी या इस तरीके का पानी आपको लेना पड़ेगा, लेकिन आपको पानी की मात्रा ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, तो यूरीन का कलर आपको बताएगा कि आपका शरीर के अंदर पानी एडिक्वेट मात्रा में है या नहीं है, अगर आपका यूरीन का कलर इस तरीके का लाइट यलो या पानी के कलर जैसा आ रहा है, देट मिन्स कि आप सफिशन्ट मात् करती है और उसमें टॉक्सिक माटीरियल के इस तरीके का ने का और यूरीन का आने लगता है तो अगर आपका यूरीन इस कलर का आता है आपको पानी और पीने की ज़रूरत है और अगर यह यह जैसा ओर अच्छे फ्लो में आ रहा है एडिकवेट मातरा में आ रहा है that means कि आपके शरीर में पानी सफिशंट मातरा में उपलब्ध है तो अब आप आपको समझ में आ गया कि पानी पीने के फाइदे इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि पानी पीने के कितने जादा नुकसान है तो मैं समझते हूं कि आपको यह वीडियो लाबदायक लगा होगा और अगर आपको यह भी पता चल गया होगा कि कितना पानी हमें पीना चाहिए यानि कि 3-4 लिटर पानी हमें पीना चाहिए और यूरीन के कलर से हम अपना एड़स्टमेंट कर सकते हमें पता चल जाता है कि हम पानी कम पी रहे हैं जादा पी रहे हैं तो अगर आपको यह वीडियो यूसफुल लगा है तो आप अपने रिलेस्टिव और फ्रेंड्स और फैमिली में जरूर शेयर करेंगे और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्रा जरूर कर लीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफेकेशन आपको मिलता रहे थैंक यू सो मच पर पेशेंस हीरिंग फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ नमस्कार